आज के समय में शादी की कई ऐसी वीडियो हैं जो आए दिन वाइरल होती रहती हैं, किसी में नई नई रस्में देखने को मिलती हैं, तो किसी में ऐसे इंसिलेंट हो जाते हैं, जो पूरी जिन्दगी भर नहीं भुलाया जा सकते हैं फिलाल आपने पेड़ के साथ शादी करने के बारे में तो सुना ही होगा, पर आज मैं आपको एक ऐसी शादी के बारे में बताऊंगा, जिसके बारे में जानकर आप एकदम हैरत में पढ़ जाएंगे, एकदम हैरान हो जाएंगे, क्योंकि ये शादी ना तो किसी लड़की से हो रही है ना ही किसी पेड़ से बलकि ये शादी हो रही है एक खतरनाक मगर מד से और तो और ये शादी को याम इनसान नहीं कर रहा है ये शादी खुद मैक्सिकोटे सेनपIETRO जिन का नाम है केटर हुक कर रहे हैं यह शादी पूरी दुनिया में बहुत मशूर हो रही है लोगों का ध्यान कीच रही है पर मन में इस सवाल आपके जरूरा होगा कि ऐसी जीबों गरीब शादी एक ठीक ठाक इंजान जो कि एक मेर भी है वो किसी लड़की को छोड़ कर एक मगरमच के साथ ऐसी शादी में फैल कई मेर साब ने अपनी शादी में कई हजार लोग को बुलाया था अपनी शादी में अपनी दुलन यानि मगरमच के साथ डांच करते हुए भी यह दिख रहे हैं अब इसकी एक खास वजा है जिसके बारे में अब जरा हम बात कर लिते हैं मैक्सिको में इस तरह की शादी करने की जो परंप्रा है बहुत ही पुरानी है इस तरह की शादी करने का जो मकसद है वो यह है कि इनसान का नीचर और जानवरों के साथ रिश्टा मजबूत हो सके आपको शादी बेशक अजीब लग रही हो पर इस तरह की शादी करना यहां पर आम बात है और ऐसा क को समझ यह आ गया होगा कि इस वजह से मेर सामने शादे की थी जो परंपरा है यह 1789 से चलिए आ रही है मतलब तब सही लोग इस तरह की शादी करते आ रहे हैं इस परंपरा में शादी से पहले ही लोग मगर और मज का नाम रखते हैं और फिर डेट फिक्स करते हैं और फिर रष्तेदारों को बलाते हैं और फिर होती है अनुग की शादी कैसी लगे आपको इस शादी कमेंट में जुरू बदाएगा उम्मीद करता हूं वीडियो से लगी होगी वीडियो चले तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा दीजिएका मिलते अगली वीडियो के अंदर जाहिंग जाह भारत